अलो फ्रेंस मैं उस्वरत हमारे यूट्व चनल में आपका स्वागत है फ्रेंस आप लोगा सभी कमेट था कि जो फ्रस्टेंग जो टॉilet का उपर फ्रस्टेंग लगा रहता है बेसिक ड्रस्टेंग पता है जब और फ्लस्ट होने के बाद पानी दोभर भुरता है और तो क्यों से साउंड आ रहा है तो कियो को सुरूंड कर सकते हो फ्रेंट्स ही इस वीडियो में आपको निगा स्लिम है और यह फ्रेश्टेंग है इसमें क्या हो रहा है जब भी फ्लास एक बर मारने के बाद जब दोबारा पानी बढ़ता है तो बहुत जोर से साउंड होता है जिसके बाद से अस्ट्रमर का बहुत सरी कम्प्रेशन था इसलिए मैंने खोल के लाया अभी इसका मैं रेडी करके आपका साबने में मैं आपको देखाता हूं फ्रेंस देखिए जब भी ऐसे प्रोलम आता है इसका कवर पहले खोल देना है इसका जो फ्रेंस पहले इसका कवर खोल देना है और अब देखिए मैं आपको देखाता हूं यह कमंडर का थोड़ा सा डिफरेंट है इ मुम्भी बढ़ करना है जो साउंद आ रहा है साउंद आ प्रो प्रोलम में इसको पहले खोल देता हूं ळबाहर लाकरके इसको आप बाहर निकाल सकते हो देखे फ्रेंज यहाँ पानी को कंट्रोल करता है जब भी फ्रेंज से पानी आता है जो जो कॉप को खोलना है खोलने के बाद फ्रेंस इसका अंदर एक वासर है देखिए यह जो प्रेस बटम है देखिए यह प्रेस बटम है और यह जो वासर लगा हुआ है फ्रेंस क्या होता है यह वासर के पुराना होने के बाद यह हाड हो जाता है बहुत टाइड हो जाता है प् स्टीब करते हुआ है ज्यादा पुराना होने के बाद ये प्लास्टिक टाइप में लिए हम्हेह उसमें क्या होता है आप होगे लिए उस सट जाता है तो ये को भडलना पड़ता करने के लिए क्योंकि ज्यादा होने के बाद यह थुड़ा हाड भी हो सकता है पानीका जो हका हाड वेटर के वेस से यह थोड़ाया यह ओजpy सरब करना हो जाता है और इस टैम्स के क्या होता है यह जोना करने अलाए सबस्क्राइब करना है चैंज यह सबमें आपको यह सब। क्थी जबहुंगी एक प्रेश बाटम जो बाल उपर आता तो यह प्रेस करके बंद करता है अगर हीना तो ठीक से काम नहीं करेंगा तो यह साउंड करना सुरू करता बर्र ऐसे साउंड आता है इसलिए उसी टाइम में जब साउंड आता तो यह वासर को चेंज कर दीजिए अगर यह वासर चेंज होने के बाद साउंड तो आना नहीं चाहिए 100% साउंड बंद हो जाएगा फिर भी अगर कुछ प्रोलम दिया तो यह आपको यह सेट चेंज कर सकते हो इसका नम बॉलकक है और फ्लस्टेंग का बॉलकक है जाके आप बोले तो हड़ासर में मिल जाएगा यह आप लाके इसको सेट कर सकते है और फ्लस्टेंग का लिकेज कैसे रिपैर करते हैं और फ्लस्टेंग का लिकेज कैसे रिपैर होता है बलकक का फ्लस्टेंग का जो साइपन लगा है इसका जो लिकेज होता है वासर कैसे बदलना यह अलड़ी में वीडियो बना हुआ है एंस्क्रीन में दे दूंगा आप इ परसेंट अगर वीडियो आच लगा चैनल को सब्सक्राइब करना लाइक तो फ्रेंट से जरूर करना आज के लिए इतना ही है